तो अदला कोशेन है प्राइब कोशेन नंबर 30 भी काफी short question है आपके ये exam में आए वहला कोशेन आ जाते हैं वह सारे important हो जाते हैं question no 30 जो है थोड़ा सी घुमाva के सवाल है ध्यान से समझना पदेगा question no 30 तब आप इस question को लगा पाऊ zen पोशन देखी 30 नमबर क्यार अब गवला जा रहा है, the magnitude of principal stress at a point are 250 tensile and 150 compressive, तो एट पाथ बताइए, यह stress tensile में, यह stress तैसा है, compressive में, तो ज़रा दोनों stress लिद देते हैं, तो देखी पहला जो stress दे रहा है, F1 जो दे रहा है, वो 250 है, वो भी tensile में, इसलिए प्लस 250, और उस्टे बाद देखीए, जो F2 दे रहा है, वो minus 850 लिखा जाए रहा है, तो F2 बराबर हो दिया, minus 850, यह दोनों stress के मानें, बट यह दोनों तो दोनों stress दानतना, principal stress कहा जा रहा है, और जो भी principal stress होता है, वो हमे बताओ, on which, normal stress is 200 MPa in tensile, यहाँ पर tensile stress, normal stress, 200 mega pastel tensile कहो, वहाँ पर बताना है, आपको पहले यह CR stress, यह देटा आपसे पूछा जा रहा है, पहला data, अब फिरो CR stress, वहाँ पूछा जा जा रहा है, जहाँ पर normal stress 200 MPa हो रहा, latest nature हो रहा, tensile रहा, और आजे बोला जा रहा है, and the normal stress बताओ, normal stress बताओ, और वहाँ पूछा जा रहा है, on a plane at right angle to this plane, मतलब इस plane के जो right angle plane हो रहा है, वहाँ पर normal stress बताइए, तो यह दो data आपसे पूछा जा रहा है, भाई, यह लेते जो पहले data पूछा जाता है, हमेसा वही data आपको पहले बताना होता है, तो CR stress पहले पूछा तो आपको CR stress पहले बताना है, तो चलो बड़ इसको salt रते है, लेटे मेरे भाई, अटरी सवाल salt रना चाहते हो, तो यह सवाल आप लोग more circle से salt रहे है, ज्यादा आपको आसान पड़े रहा, तो हमें more circle जो extreme position होती है, that means diameter होते है, उनके लिए हमें पता है, तो more circle ठीच लेत plus 250, उस्टे बाद देखिए, वो minus 1.500 है, तो यह हमारा minus 1.500, तो यह minus 1.500 और यह plus 250 आदिया, यह diameter माने जाएंगे, अब इस्टे बाद बताओ, इस्टा में क्यान देखो, यह point तो तुम्हारा origin रहेगा, लेटें अभी हमें पताना पड़े रहे है, सर इस्टा center कहां होड़ पर हो जाएदा, तो आप ऐसा कह सकते हैं कि जो भी center रहे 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 रहे, यह तीन ना है, तो आप देख सकते हैं, यहां से 50 से यह 200 की बीश्टी दुरी हो जाएदी 200, और 1500 से प्लस 50 दुरी भी, माइने 1500 से प्लस 50 दुरी भी 200 हो जाएदी, अब more circle ट्रॉटर देते हैं तो यह आपका more circle टुछ ऐसे बने रहे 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 रहे, तो 200 मेड़ पास्टल जो normal stress टेंसाइल रहे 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 रहे, तो 200 मेड़ पास्टल जहां पर टेंसाइल रहे रहे रहे, वहाँ पर आपको बताना है, shear stress मतलब वहाँ पर यह vertical line बतानी है, तितनी होनी चाहिए, आप देख लीजी यही वो plane होगा, जहाँ पर normal stress टो 200 हो रहेगा, बट shear stress टितना रहेगा, वो आपसे पूछा जा रहा था, that means पहले वाले पांट बे आपसे यह Q पूछा जा रहा है, यह shear stress टितना होगा, जहाँ normal stress 200 है, आप तुरंत इक्तान दीजिए, यह जो center है, इस center से फड़ा फड़ा विष्टो मिला दीजिए, तो मेरा भाई जो center से इस line को मिला जाए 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 जा, यही line ही तो, मुहर सल्कुली क्या बन जाए जी, radius बन जाए जी, तो इस बाब बताओ, यह 200 है, और यह Do a due-500 है, तो पूरा minus-200 से 600 30 तो दूरी हो डिह, वह हमारी हो जाए जी, 400, minus-200 से 600 30 तो बताओ, ज़िए जड़ा जो आधा होगा, वही तो radius बन जाए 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 जी, वह आपकी 200 हो ड़ाई, तो सर यह radius 200 हो बन जाए, तो सर यह point 200 है, और यह point 50 है, तो यह दू सब्सक्राइब तो सवल रांए देख्व सकता है यहा एट 0 है यहां भी एट 0 तो होगा तो जिरो दो डूरों अदय वहाँ यह नियोगे बंदर रोड लेंगे तो एट 0 हमारा क्यों सकते Pop मैं दस बार आजया तो अनदर विश गज्य Okay और स्क्रावार और यहां बजे रहा स्क्रावार तो यह बज 10 यह सुक्त cover शर्मघ्या आधे पंदरा स्क्क्राव शर्मा नार्यां फाल रादव जैसे तेंसल आउट हो रहा है यह 25 से सर टेंसल आउट हो सकता है 25 से तैसे 25 शट्रहोंता देर्स हो और 25 सत्य होता है 105 लेःट तो पचीस होगा उस्टा अंडरूड भी तु लिया जासता है तो 25 टंडर रूड हो जाएड़ा 5 तो 5 जैसे आप लोग बहार टड़ोडे तो 25 टंडर रूड पांच 5 बहार टड़ोडे तो 10 रूडे 5 चितना हो जाएड़ा 50 पचास बट हमारा अंदर 25 सत्य डेड़ एक सपचत्तर ना तो अंदर हमारा अंदर रूड सेवन तो बचा ही रहे तो आपका सत्य हो जिस पॉइंट पे नॉर्मल इस्ट्रेस दो सो था वहाँ पर आपका जो मान निकाला आपने सीर इस्ट्रेस ता वह मान निकल के आदिया 50 र आपको बताया है तो या कोड़ो हमने आपको बताया था जब भी तबी इस प्लेन के जो पर पर प्लेन होगा उस पर आपको नॉर्मल इस्ट्रेस भी बताना है इस लाइन को जश्ट्राइब करेंचर तौचेता बिच्छे पर देने साइन से पर प्लेन पर एतलं स्थ हगो यहां से पर पेंडिकलर रॉप कर देंजे को यह जो प्वाइंट यह जो पॉइंट अए यह पॉइंट चितने टा होगा बस वही हमारा नॉबल बताहिए लेकिस पॉइंट के दूरी बताई जाए दी वह ओर्जिन से बताई जाए लिए ये बात धानुख न तो अब एक बात प्रूपता ये जरा ये ट्रेंडेल ये ट्रेंडेल दोनों ट्रेंडल से मेट्रेट तो चीन टो न से अपने लाइन ठीच लेता हूं, जिस सेनलैटर आवर नाकिर And की दुरी है यहान से लेटा से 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 लेटाά Sh two बढ़ लट और एपन पूरसम है। यहांस सबस्生 Ha Long Boss मतला और घर सकते हो कि इस्ट्रस हो जाए रहा आप घर संव घर सो ज्बॉला ओप्स्न ढेजरिग्न बचराइब दूरी सो बच रही है यह दूसरी तरह माइनस की हो रहें तो माइनस वाला नहीं माइनस वाला और माइनस मतलब होता है तो इस्टा जो ट्रेट टांसर हो जाए रहा वो 50 रूड 7 आपका CR stress हो दिया और वहाँ पर जो नॉर्मल इस्ट्रस आ रहा वो 100 मेरा पास्टल टॉम्परेश्यू आ दिया तो तीश्ट जो ट्रेट टांसर हो जाए रहा वो option number C ट्रेट हो डिया यह 200 थी यह पूरी 200 यह 500 यह चलिए next portion देखते हैं, portion number हमारा 31, 31 देखी portion क्या बोला जा रहा है, 31 portion यह है ति यह body is subjected to direct tensile stress 300 MPa in one plane, atominate by a simple CR stress मतलाव sigma x भी लगा है 300 और उस्टे साथ साथ आपका tau भी लगा है, tau यह 200 और फर बोला जा रहा है maximum normal stress बताईए ति maximum normal stress चितना होना चाहिए तो चाहे तो आप इस्टो formula से लड़ा लो चाहे फिर आप उसे लड़ा लो analytical method से तो चाहे जिसे लड़ा है, यह मा लीजा analytical से लड़ा रहा है, f1 ले टाल ला है, formula होता है fx plus fy by 2 यानि sigma x plus sigma y by 2 तो sigma y तो है नहीं पर सवाल में, तो sigma x से तो उसीर by 2 तरना पड़े तो 1500 प्लस अंडरोड, फिर होता है fx minus fy by 2, तो वो तो है नहीं है, तो 300 बटे दो टाही आधा इस्टोयर तरना पड़े तो यह 1500 हो जाएगा, प्लस, और आधे होता है tau square, तो tau square मतलब 200 square, अब इत्बा मताईए ज़रा यह जो अंदर वाला data है, इस data तो बड़े अराम से salt आए जसता है, जैसे, यह पताईए, जो 1500 square है, यह 15 square होता है 225, और 20 square होता है 400, और 15, 220 square 400, तो 225 और 400 हो जाएगा 625, और अंडरो लिया जाएगा तो पचीस, तो इस्टा मतलब यह हुआ, जब आप इस्टो सॉल्ट आओगे, तो यह हमारा 250 आजाएगा सॉल्ट आने पाद, तो मैक्सिमम नॉर्माल इस्ट्रस जो आगया, वो आपका 400 मेरा पास्टल आगया, तो देट लिए 400 औरोंस option है, तो 38 जो option हो जाएगा, तो इस्टो हमने जो लगाया, यह लगाया है, टे portion number हमारा 38 option number D हो लिया, portion अडला देखते है, portion number अडला देखिए, portion number 32 क्या बोला जा रहा है, एक बार आप cross section A, कहा जा रहा है, कि मेरे पास एक बार है, जिष्टा जो cross section area है, यह area बोला जा रहा है, यह area A है, फिर आजे देखी क्या बोला जा रहा है, subject to a tensile, axial load, मतलब एक ल load लगा है, tensile लगा हुआ है, axial load लगा है, और वो load प्रमान दे रहा है, डबलू, फिराडे बोला जा रहा है, the normal stress on a oblique plane, normal stress oblique plane पे will be maximum, when theta of the plane to the axis of bar, मतलब टहा जा रहा है, यह जो bar टी axis है, इस axis से किस angle पर, आपको जो normal stress होगा, normal stress होगा, वो कैसा होगा, maximum होगा, तो normal stress maximum हो, वो theta बताईए, और वो भी theta बताना कहां से, वो बताना है, axis of bar से, तो axis of bar तो यह है, तो आप सब पता है, यहले case में, जो maximum आपका normal stress आता है, तो maximum normal stress तो आपका इसी plane पे आता है, अब बताओ, यह plane और वो भी W यह आई रहा है, तो यह plane, axis of bar पर से angle बना रहा है, 90 degree बना रहा है, तो axis of bar से angle पुछा जा रहा था, इसलिए इस्टा जो threat answer होगा, वो 90 degree साही होगा, 0 degree answer threat नहीं होगा, तोटी इन्होंने जो angle पुछा था, वो axis of bar से पुछा था, तो threat जो answer हो जाए रहा है, वो इस्टा 90 degree threat होगा, तो question number 32, option number हमारा D, टेरेट थोड़िया, question number अडला देरते हैं, question number 33, question number 33, question number 33 के बुला जा रहा है, एक सॉलेट सल्कूलस साथ, is subjected to maximum shear stress, 840 मेड़ पास्टल, और आड़े बुला जा रहा है, the magnitude of maximum normal stress, बताईए, maximum normal stress, तो मेड़िया, तितना होना जाए, अब इजनों नहीं कहा है, maximum shear stress, 840 मेड़ पास्टल है, और बुला जा रहा है, magnitude बताईए, maximum normal stress, तो आप ये का सबते हो, ति सर, ये जो condition है, ये तो हमारे pure CLT condition है, तो pure CLT condition में, आप सब पता है, ति जो मोहर जल्टल बनता है, वो तो इस form में बने रहा मोहर जल्टल, तो ये हमारा मोहर जल्टल बना दिया, जब्ती maximum shear stress बोला जा रहा है, वो जा रहा है, maximum normal stress, तो सब तो बात पता है, जो maximum normal stress है, origin से, वो तो ये point होड़ा न, तो maximum normal stress हमारा 840 मेड़ा पास्टल क्या टांसर हो जाएगा, तो 840 मेड़ा पास्टल देखिए, टॉंसा है, option number D, तो 33 हो जाएगा, option number D, next question देखते है, question number 34, अब देखिए 34 क्या बोला जा र रहा है कि at a principal plane, कहा जा रहा है कि principal plane पे क्या होता है, तो सब भी बात पता है कि principal stress plane पार normal stress maximum और minimum होता है, but CR stress क्या होता है, 0 होता है, तो देखिए लिजे कौंट सा, no stress is adjust, डिला दे, only uniaxial stress at, डिला दे, the normal stress is maximum और minimum, and CR stress will be 0, यानि normal stress maximum होगा, minimum होगा, और CR stress टैसा होगा, 0, तो इस्टर जो 3 टांसर हो जाएदा, question number 34 क्या हो जाएदा हमारा C, principal plane प्लेंटी definitions लासा वालता, question number 34, option number C हो जाएदा, next question देखिए है, question number 35, 35 पो जाएदा, the feeder driven blow, sony, the stress at a certain point in a stressed body, the maximum principal stress बताएए, maximum principal stress बताएए, for the system, अब यह बताओ, यह तो डाइडाम दे रहा है, यह डाइडाम में साफ सा पता चलना है, कि टेंसाइल stress, sigma भी लगा है, effects भी लगा है, और साफ साथ यह shear stress भी टाम कर रहा है, अज़ा shear stress भी धानखना है, वो sigma ही है, तो sigma हमारा shear stress भी है, तो आप लोग चाहो तो इस्टो बड़े अराम से more circle बना के solve किया सता, देखो, effects भी sigma है, फ्य भी sigma है, तो more circle बना चेंगे यह तो solid आलीजी, ज़्यादा असान पढ़े रहा आपके लिए, तो यह रहा origin, तो बताएं, normal stress हमारा effects रहा, यानिए सिडमा रहा एफ्टिद मां है और फड you to shift ile उपिभी इवाई थी शिडमा थी यही पॉइंट मिले रहा और खिर इंवल्ष भी सिडमा है इस victim यहां से sigma उपशन बी जाना है सिडमा नीचे भी आना है अब सिंटर बन जाना रहा ये जे बन जाए रहा ये टे बन जाए रहा तो more circle draw पर दीजे तो इस्टा more circle draw ये जाए रहा तो ये more circle turn from इस point से होटा दूर जरेडा क्यों टूटी ये दूरी भी तो sigma है radius के बराबर है तो इन्होंनों पूछा था इन्होंनों पूछा था maximum principal stress तो मेरे भाई maximum principal stress तो यहां मिलेगा तो इसबाह बताओ और जेंसी ये दूरी सिड्मा है तो ये दूरी भी सिड्मा ओडिटूटी रेडियस है तो जो maximum principal stress मिलेगा वो आपका 2 sigma होगा minimum principal stress होगा वो 0 होगा तो पूछा आ रहा था maximum principal stress तो जो ट्रैट टांसर हो जाए रहा 35 वो option नमबर सीट एट हो जाए रहा 2 sigma तो maximum principal stress आजिया हमारा 2 sigma मोर्जर्टल से सौल्ट आया चाहेते तो आप बड़े अराम से formula से भी सौल्ट आ सकते थे formula आप सब पता है कि maximum principal stress f1 पर formula होता है fx plus fy by 2 plus under root fx minus fy by 2 टा स्ट्वायर और plus हमारा क्यूश्ट आया तो आप लोड इस वाले formula की मदद से भी सवाल को सौल्ट तरसते थे चले नेफ्स कोशन देखते है question number 36 more circle for a general case y-axial stress the distance between the distance of center of circle from y-axis कहा जा रहा है तो y-axis से distance बताईए अरे भहिया y-axis से जो distance होती है माल लीजे ये sigma 1 वाला point हो लिए sigma 2 वाला point हो लिए तो आप सब पता है कि y-axis से जो center टी ये distance बने दी इन टी बीचो भी distance हो लिए तो बीचो भी distance हो जाय रही वह हो जाय दी sigma 1 plus sigma 2 by 2 तो बीचो भी स्ट्री जो distance हो जाय रही वो sigma 1 plus sigma 2 by 2 तो वो जया रहे हो निया चलिए निस चोशन देखते हैं 37 37 की होती है नहीं हो सारी चीज़ दे रखी है सिग्मा बाइस दे रखा है सिख्मा डे रखा है टाव एक्स दे रखा है अब मोहर शल्ष्टल की क्या पुछी हारी radius अर्च्छा सवाल है अराम से लग जाए रहा तो radius मौहर सल्कल्टी होती है अंडरोड fx-fy by 2 टर्ष ट्वायर और प्लस q ट्वायर यह मौहर सल्कल्टी रेडियस होती है तो मेरे भाई बताओ यहां पर पूशी आ रही दिए रेडियस यहां पर पूशी आ रही दिए रेडियस तो radius हमारा निकलते है दिया 50 मेडा पास्टल तो टोशन नम्बर 37 जो ऑफ्शन क्याट हो जाए रहा वह हमारा बी अंसर क्याट हो जाए रहा 50 अरला टोशन देरते टोशन नम्बर 38 फिर सेम सवाल है टाव सिग्मा एक्स दे रहा है टाव एक्स वाई दे रहा है औ तो मिल भाई जो मैक्समाम सियर इस्ट्रस होता है वही तो मोहर सल्टलेटी रेडियस होती है और अभी अभी फॉर्मला बताया दिया था तो फॉर्मला टोशन यूज टिया जाए फिर से तो सिड्मा एक्स माइनस सिड्मा वाई तो 20 माइनस 80 टडोडे तो 60 बटे 2 टडोड प्लस और 40 रिस्ट्वायर तो इस बार जो आंसर आजाए दा वह हमारा 50 फिर से अंसर आगे तो ट्रैक्ट अंसर हो जाए दा मैक्समम सियर इस्ट्रस या रेडियस का 50 मेडा पास्टल तो देट लिए जिए बिट्री मेडा पास्टल तो आप्शन नमबर C तो 38 आप्शन नम सी टर्टी भी अंतर साड बना दिया रहा है इसलिए आपक्ता 50 मेडा पास्ट्ल इस बार भी अंजर आया तो टो टोशन नम्बर 38 अप्शन नमबर C अडला टोशन देखते हैं फिर यह तोड़ा था मिस्टेट हुई है इनसे मिस्टेट यह हुई है जो टोशन नमर 49 है ना question nine out is question number 48 statement लिखा है और 40 का जो पहला पार्थ है वो यह है और 40 जो दूसरा पार्थ हो । यह दूसरा पार्थ आजे है तो स्टेमेंट पढ़ता है the state of stress at a point in a two dimensional loading is such that the मोहर सल्कल इज पॉंट at 150 μεड़ पास्टल on positive normal stress कहा जा रहा है कि हमने किसी point पर इस तरह से loading की इस प्रटार से loading की किस्थ्रा जो मोहर सल्कल बनता है मोहर सल्कल किसी तरह टरह कुई सल्कल नी बनता मोहर सल्कल इज पॉंट बनता है यानि कोई point बनता है is located at 175 metapastal on post to normal axis यानि जो हमारा 175 metapastal दी दुरी पर है that means यह जो दुरी है यह दुरी आपको कहा जा रही है 175 metapastal यह दुरी टाही जा रही है और कहा जा रहा है जो more circle बनता है वो points बनता है तो the state of stress at a point P in a two dimensional loadings is such that the more circle is a point at 175 metapastal on post to normal axis यह इन्होंने statement दिया है अब इन्होंने देखी statement देटर पुछ option पूछे उन्हों है तो पहला option देखते हैं पहला पूछा है पूछा है पूछा रहा है भी maximum and minimum principal stress बताइए टितना होना चाहिए अरे मेरे भाई जब more circle ही point बन जया तो maximum भी 175 होगा और minimum भी 175 होगा तो टेहने टा मतलब यह है ति जब भी तभी more circle point बन दा है तो maximum principal stress 175, minimum principal stress 175 तो इस्टा मतलब यह होगा ति maximum principal stress टाहा जाए चाहे minimum principal stress टाहा जाए दोनों तो जो answer हो जाए रहा हो हमारा 175 वो भी plus 175 तो जो threat answer हो जाए रहा वो 40 बी हो जाए रहा प्लस 175 और प्लस 175 मेड़ा पास्टन तो पहला पार्ट हो डिया दूसरा पार्ट देख लेते है इस्टा ट्या है यहनों नों बोला है the direction of maximum and minimum principal stress at a point from P महर्जल्टल आर stress at a point P from महर्जल्टला कहा जा रहा है ति आपने जो direction हो डिये maximum और minimum principal stress टी वो direction बताए यह हमारी कित्री direction में होगा तो आप सब तो पता है जब भी तभी महर्जल्टल्टल आ एक point बनता है तो point बने डा तो चाहे यह plane ट्रहिए चाहे कोई भी plane ट्रहिए हर plane पर जो maximum normal stress ओड़ा वो इस तो पसित्तरी होगा चाहे कोई भी plane ले दिये और हर plane पर जो CR stress होगा वो तितना होगा जीदो होगा तो जैसकते हो कि आपका जो principal plane की direction होगी वो 090 कुशनी रहे दिया सारे planes पर हमारा normal stress maximum होगा तो वो इस्टरी जो करें टांसर हो जाएगा वो all direction करें टांसर हो जाएगा सारे plane पर आपका maximum principal stress minimum principal stress ही मिलेगा तो इस्टा करें टांसर हो जाएगा all direction तो question no.40 आपका rate में आई गार question है इस्टे दो पार्ट थे थोड़ा सा feeder में से हम आपको feeder यहां बनाते दिखा दे ताकि सवाल सही हो जाए feeder कुछ इस तरह बना था question no.40 कि यह हमारा 100 मेड़ा पास्टल ऐसे दिखाए दिया था और यह हमारा क्या सकते हो कि 20 मेड़ा पास्टल ऐसे दिखाए दिया था तो यह feeder आपको मिल जाए रहा अब देखे question क्या बोला जा रहा है the feeder shows the state of stress at a point certain point is not stressed body the magnitude of normal stress in x 100 in y 20 मेड़ा पास्टल और यह diagram बना हुआ है यानि 100 तो तेंसाहल लिए दिया है और 20 तो टॉमपरिश्वी diagram बना हुआ हमने लिए ध्यान रखने से बार को पुछा रहा है बताइए मोहर सल्टल तो चलो फिर आम लोड इस्टो मोहर सल्टल सी सॉल्ट आ लेते तो मोहर सल्टल सॉल्ट आ जाए तो बताई ज़रा यह हमारा 100 वाला point आया तो टुटी प्लस है और वो हमारा 20 वाला point यह माइनस 20 वाला point है तो यह आप इस्टो ऐसे मिला दो तो यह मोहर सल्टल बन गया सवाल यह है कि पहले पताऊ इस्टा सर्डाइमेटर चितना होड़ा तो डाइमेटर टहा जाए तो माइनस 20 से पूरा 100 तो माइनस 20 से पूरा 100 आप देसकते होती जो डाइमेटर फिलते आयगा वो 120 निडाए रहा अज्या डाइमेटर है तो रेडियेस इतने इतने पर आए लिए 60 तो मोहर सल्टल टी जो रेडियेस बने ली वो 6 मेरा पास्टल बन जाही तो इस्टा जो ट्रेट टांसर हो जाए रह वो option नमबर सी ओ ग C ठिक तो यह हमारा मोर्जल्प रेडिस आरी 60 मेरा पास्टल नेस्ट टोर्शन देते हैं टोर्शन अम्मार 22 42 टोर्शन यह बोला जा रहा है एक टू-डैमेंशनल फ्लूड ऐलिमेंट्स रोटेट लाइक आ रिजिद बोड़ी एट पॉइंट विदिन दा इलिमेंट प्रेश प्रेशर वन उनिट यह इस पर जो प्रेशर कर रहा है प्रेशर अब यह बाब बताईए जो भी फ्लूड होता है उस पर जो प्रेशर होता है वह वन यूनिट कहा जा रहा है तो प्रेशर तो चारो तरफ से समान पड़ेगा फिर आरे बोला जा रहा है दर रेडियस और मोह पॉइंट बने रहा जब आपका मोहर सर्क्ल पॉइंट बने रहा तो उसकी जो रेडियस आजाए गी वह हमारी जीरो हो जाएगी तो इस्टा जो आपका वह बियांसर ट्रेक्ट हो जाएगा जीरो यूनिट तो यह प्रतार से वह टेस होता है जिसमें इसी बॉडि पर हाइड तो यूब्ड स्टेटिक फॉर्श टरन करता है है तो है डिवडिश्ट फॉर्श टाम हमेशा जो मेंचा बने रहा हो हमारा एट पॉयंट बने रहा और निए टिए डिएटिव एक्सेश इस्ट यूनिट बने जाए तो बैलिस्ट आप्षिन हो जाएगा वह हमारा बी ऑप प्रिंस्पल स्ट्रेस बताओ और मैक्समम सीर स्ट्रेस बताओ तो बहिए मैक्समम सीर स्ट्रेस जो एफ वन होता है उस्टा फॉर्मला होता है सिग्मा एट्स प्लस सिग्मा वाई बते दो तो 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 F1 का माना जाएड़ा, अब एड़ बाह बताओ, ये मान स्वाल काने पर आएड़ा 500, अब 500 पहले से, तो maximum principal stress टांसर आ जिया 8000, तो maximum principal stress 8000 किस में हैं, तो C और D में हैं, तो इसना मतलब A और B डिलत हो जिया, और इन्होंने एट और मान पूछा है, maximum CR stress, तो पहले बताओ, जो तो ये हमारा maximum CR stress 500 मेडर पास्टल आ जाएड़ा, तो maximum CR stress 500 मेडर पास्टल इसमें है, तो इसना मतलब ये D भी डिलत हो जाएड़ा, तो जो ट्रैट टांसर हो जाएड़ा, तो यहां पर हमने portion number 43 तो भी solve कर लिया, जिसमें हमें sigma X, sigma Y दिया जा रहा था, और बड़े अराम स हमने उस्टा जो है maximum normal stress और maximum CR stress तो ज्याद के लिया, तो देखिए, यह हमारे पास portion number 44, जो टी सेशन तर लास्ट portion है, देखते हैं, यह question क्या है, हालागी यह question हमारा 8, जो है list base है, तो portion number 44 है, उस देखिए, list 1 में बने हुए है, सारे के सारे diagram, तो list 1 में बने हुए है, तो list 1 list 1 में बने हुए है, सारे के सारे नाम लिखे हुए है, तो diagram के साथ साथ नाम लिखे हुए है, बट इसके जो option है, वो option आपके यहाँ नहीं है, यह option आपके next page में है, तो देखते हैं, इनके टॉन टॉन से पार्ट हमारे सही होंगे, और टिस पार्ट के साथ क्रौन सी matching करना है, तो आपको बस एक बात देखनी होती है, इसमें से आपको यह जो भी option solve करना हो इसमें से, तो आप इस तरह को solve करते समय हमेशा list set end, यहाँ पर आपको नाम लिखे हुए है, वहाँ से start get रही है, तो देखिए पहला नाम का लिखा हुए, पहला नाम लिखा है, पहला नाम मोहर सर्कल बनना चाहिए, चुटी bending भी है, torsion भी है, that means bending हो रही है, तो आप टह सकते हो, बेंडें इस्ट्रस आए रहा है, जिस्टों आप एब भी टह दीजे, और उस्टे साथ साथ आप्टा सीर इस्ट्रस भी आए रहा है, तो सीर इस्ट्रस रहा है हम लोग तुछ इस प्रटार से, तो आप ऐसाट्य सकते हो, ढिया पहले वाले टेस्ट लिये जो हमारा मोहर सर्कल बने रहा, वो तुछ इस फllow बने रहा है, तो हम एसा टेस्ट्रस अंजरा रहा है, वो लास्ट वाले और व्प्शन नजरा रहा है, तो आप ऐसा ट एस एस्ट्रस सकते हैं, तो यह दूसरे statement करेता है तॉर्सन और सुल्कुलर साफ्ट तॉर्सन का मतलब होता है कि टेवल और के रिष्टरस टाम करेड़ा अजरा तो दूसरे वाले statement रहा जो मुहर जल्कुल कुछ इस फॉर्म का बन जायदा तो यह फॉर्म हमारे मुहर जल्कुल बने रहा या दूसरे वाले statement का हो जाएगा तो देख लीजिए यह डाइनाम आपको कहा नजर आ रहा है तो यह नजर आ पहले वाले में तो आप कह सकते हो टी नंबर ए इससे मैच कड़ जाएगा उसी तरह से देखिए अटला तीसरा वाला आपको statement लिठा हुआ है थिन सिलेंडर सब्ज जो टी tensile nature का होता है और दूसरा stress होता है longitudinal वह भी tensile nature का होता है तो आप test सकते हो इस वाले test लिए ये ब्लॉक आरिक बनेडा तो ये देखिए ब्लॉक कारिक कहा बनना है तो ये ब्लॉक कारिक बनना है हमारा डाइडाम नंबर सी ने उसी तरह से देखिए लास्ट वाला लि टेंसाइल फोर्स लड़ा हुआ है तो टेंसाइल फोर्स लड़े होने ती वज़े से इस्टा जो ब्लॉट डाइडाम बने रहा तो इस्टा ब्लॉट डाइडाम कुछ इस प्रकार से बन जाए रहा तो यह ब्लॉट डाइडाम हमारे चौथे वाले का हो जाए रहा तो देखि तो हमने क्या किया है कि 1 2 3 4 स्टेटमेंट की मदद की साय मदद से यह 123 टैसकते हो कि डाइडाम को तो अब हमें यह देखना है कि option कौन सा होता है तो option को भी देख लेते हैं कौन सा option मिलेगा लेटेटी जो option लिखे हैं वह ABCD में लिखे हैं कि ABCD बताइए 123 क्या आना चाहिए तो हम लोग ABCD से स्टार्ट करेंगे तो बताइए यह जो ए लिखा हुआ है अगर बी की मेचन देखी जाए वी चौथे वाले डाइडाम से अगर C अइसे हो रही है तो ठीक नेवाले डाइडाम से मारे हैं तो पहले वाले डाइडाम से तो आप यह test होते हैं कि ABCDT जो option मिलने चाहिए जाहिए जार उस्ते अनुसार 2431 तो देख लीजिए 2431 कौन सा है 2431 2431 तो जो threat answer हो जाएगा वो हमारा C part threat हो जाएगा तो आपको करना बस इसी तरह से होता है यह statement पढ़िए और उन statement की मदद से आप इनके block diagram बनाईए जैसे ही आपका block diagram तयार हो जाएगा तो बड़े अराम से हम लोग option को टिक्टर देगे तो यह इस session तो लास्ट question था 44 नंबर यह question ट्राइब आरज जाम में आया हुआ है जिस्ती मदद से हम लोगों को यह पता चलता है कि इन statement के आपके block diagram कैसे बनेंगे और जब block diagram आप बनाना सीठ जाओ रहे तो उस्ती मदद से आप लोगों मोहर सल्किल भी बनाना सीठ जाओ रहे तो आप हम लोग जो नया topic होगा वह start होगा B या फिर SMD और BMD चले झाले